इस तस्वीर को देखिए। अब इस देश के टेलीविज़न चैनल पर ये सब बहस भी हो रहा है। किस तरह से इस देश में अंधविश्वास को बढ़ावा दिया जा रहा है। अगर लोगों की जान चली जाएगी तो क्या होगा। इस शख्स का नाम है अनिरुद्ध, जिसको प्रोफेशनली शख्स ने अपना नाम aniruddhacharya रखा हुआ है। ये शख्स के बारे में आप जब पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि ये शख्स पढ़ा लिखा बिल्कुल नहीं है और ये ब्राह्मण समाज से हैं। इनका पुश्तैनी काम है ये कथा कहानी बाँचना, और ये शख्स कथा कहानी नहीं बाँचता है, धर्म का प्रचार प्रसार नहीं करता है। धर्म का प्रचार प्रसार, कथा बाँचना, ये आपका फंडामेंटल राइट्स है, संवैधानिक अधिकार है। दरअसल ये शख्स सरेआम लोगों में अंधविश्वास, कर्मकांड फैलाता है। कई सारी चीज़ें इनकी पब्लिक डोमेन में हैं, पढ़ाई लिखाई से लेकर ज्ञान से लेकर। पहले तो बता दूं कि जेएनयू के प्रोफेसर मीना साहब ने इनकी जमकर पोल खोली थी और कहा था कि क्या कोई गोबर के में जो गेहूं का दाना है उसको खाने से बच्चा होगा। अनिरुद्ध का, और मैं आपको बता दूं, आर्थिक रूप से ये शख्स बहुत सफल है। वोल्वो 90 जो लगभग 1.5 करोड़ की गाड़ी है उससे ये चलते हैं, पैसा बहुत लेते हैं, जो आपको दिन रात ये उपदेश देते हैं कि सब मोह माया है, लाखों की फीस है। ये मध्य प्रदेश के दमोह से आते हैं। तो मैं ये वीडियो क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सो-, अ, डिजिटल मीडिया पर एक बड़ा खेल हुआ है और ये जैकी यादव ने एक पोस्ट लिखा है, टाइम्स नाउ पर अनिरुद्ध को, aniruddhacharya को तगड़ा फंसा दिया। टाइम्स नाउ ने aniruddhacharya को बुलाया और उनके लिए विशेष तौर पर गोबर मंगाया। देखिए तस्वीर देखिए, गोबर मंगाया गया, ये गोबर है, गोबर है। और सोचिए, आपको इन लोगों की बातों में मत आइए। ये हो सकता है आपको गोबर खाने के लिए कहें, गोबर की लेप लगाने के लिए कहें। मैं फिर कह रहा हूँ, सावधान रहिए। जो मलमूत्र होता है वो ठीक नहीं होता है। ये सब पब्लिक डोमेन में है, वैज्ञानिक सिस्टम से साबित हो चुका है। ये लोग सिर्फ आपको इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं। गाय हम सब के लिए रिस्पेक्टेबल है, गाय दूध देती है, गाय बहुत ही मार्मिक पशु है जिसका आदमी से बहुत लगाव है और गाय, गाय जो है वो बहुत ही, अ, अ, फ़ायदेमंद, अ, अ, माना गया है। अगर गाय आसपास है तो, अ, अपनत्व का होता है, ममत्व होता है। गाय, गाय को लोग पालते हैं और शुरू से ही जब से सभ्यताएं विकसित हुई है, अ, जानवरों में, पशुओं में गाय जो है वो सबसे उपयोगी माना गया है और बहुत सम्मान है, मान सम्मान है गाय का।
आर्थिक रूप से भी देखें तो गाय का एक मजबूत पक्ष है, वो दूध देती हैं और जो गाय गाय की जो जो बच्चे होते हैं वो बहुत फ़ायदेमंद होते रहे हैं। गाय का जो बच्चा वो मेल अगर है तो उससे कृषि का काम लिया जाता है, वो भी बहुत फ़ायदेमंद है। गाय की बच्चियाँ अगर फीमेल है, बछड़ा बछड़ी जिसको बोलते हैं, तो फिर आगे वो गाय बनती है और गाय जो है पूरे इकोसिस्टम को संतुलित करता है, दूध देता है। लेकिन प्रोटीन के लिहाज से बात करें तो ये भी पब्लिक डोमेन में है कि भैंस के दूध में ज़्यादा प्रोटीन होता है, लेकिन गाय का अपना एक सेंटीमेंट है, रिलीजियस सेंटीमेंट है, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ। लेकिन किस तरह से ये आदमी अंधविश्वास फैलाता है और इसका एक्सपोज किया है सो समझिए। गोबर को aniruddhacharya के सामने रखा और उससे उस उनके वो सब बयान चलाए जिसमें वह गोबर से संतान होने पर संतान होने का दावा करते हैं, गोबर से त्वचा को चमकाने का दावा करते हैं, गोबर से कैंसर ठीक हो जाने का दावा करते हैं। साथ ही टाइम्स नाउ ने एक ब्यूटिशियन, एक कैंसर विशेषज्ञ और एक मनोचिकित्सक को बुलाया और फिर aniruddhacharya को इन सभी विशेषज्ञों ने एक एक करके तगड़ी क्लास लगाई है। तो सोचिए इस तरह से ये लोगों का पेशा है। मैं फिर कह रहा हूँ, ये जो बाबा लोग हैं इससे आपका भला नहीं हो सकता है। आप अपनी गाढ़ी कमाई का दस-दस रुपए जो इनको देते हैं उससे ये वॉल्वो पर चलते हैं, अमीर होते हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, आपको टीचर की ज़रूरत है, धर्म बहुत ज़रूरी है, बाबा साहेब ने भी कहा है, इसलिए वो धर्म के रास्ते पर चले, मानसिक सुख शांति, लेकिन ये आता है सेवा से। मानव में मानवीय गुण जब तक नहीं होगा, आप जब तक भेदभाव आपके मन में भरा हुआ है, छल परपंच भरा हुआ, आप बेईमानी कर रहे हैं और आप चाहेंगे कि गाय को दो रोटी खिला दे उससे आपको शांति मिल जाए, तो ये आप किसी गफलत में हैं। तो ये लोग लगातार किसी न किसी तरह से लोगों को गुमराह करते हैं। ये लोग लगातार लोगों को, इनका ये प्रोफेशनल काम है और इसका इनकी बातों को बिल्कुल न माने। सोचिए आप, आप टेलीविज़न पर ऐड देखते हैं तो कहते हैं कि भैया बीमारी में ये फ़ायदा करेगा, लेकिन अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आप कैंसर से जूझ रहे हैं, अगर आप आ, को त्वचा संबंधी कोई समस्या है, तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस तरह के बाबाओं के इस तरह के कहानी में मत आएँ, इनका कोई रिसर्च नहीं है, ये लोग अंधविश्वास फैलाते हैं। और आपकी जो आस्था है, आपका जो भरोसा है, आपका जो विश्वास है, उसका ये लोग चलता फिरता बिजनेस करते हैं, ये समझ लीजिए। और आपके दस-दस रुपए से ये लोग अमीर होते हैं। मेरी आपत्ति न तो इनके धार्मिक होने से है, न इनके धर्म के प्रचार प्रसार के लिए काम कर रहे हैं उससे है। दरअसल मेरी आपत्ति इस बात से है कि ये लोग आपको गुमराह तो नहीं कर रहे हैं, ये लोग आपको ठग तो नहीं रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं, अगर आपके बच्चा के साथ कोई प्रॉब्लम है, आपके साथ कोई प्रॉब्लम है, तो एक डॉक्टर से संपर्क कीजिए, बढ़िया डॉक्टर से संपर्क कीजिए। डॉक्टरों में कई तरह की विधि, आयुर्वेद हो सकता है, यूनानी पद्धति हो सकती है, होम्योपैथी हो सकती है, एलोपैथी हो सकती है, हर्बल चिकित्सा हो सकता है, लेकिन इस तरह के जो बाबा हैं इनका किसी भी चिकित्सा में कोई डिग्री नहीं है, कोई इनका एक्सपीरियंस नहीं है। इनका सिर्फ एक्सपीरियंस है लोगों को गुमराह करने में। लोगों सोचिए, और सबसे ज़्यादा जो परेशान लोग हैं, किसी तकलीफ़ से गुजर रहे हैं, परेशान हैं, आ, उनके वो लोग इनके चपेट में आते हैं जिनके पास अभी तक शिक्षा नहीं पहुंची है, जो अशिक्षित हैं वो लोग इनके चपेट में आते हैं। और सबसे बड़ी बात, जो लोग आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, जो लोग सामाजिक रूप से कमज़ोर हैं, और उनको सबसे पहले ये लोग शिकार बनाते हैं। और ये उनसे जो आप जो दस दस सौ सौ दो दो सौ रुपये देते हैं, उनसे ये वॉल्वो पर चलते हैं और आपको गुमराह करते हैं। तो चलिए टाइम्स नाउ के चैनल को धन्यवाद कहना चाहिए अगर उसने, अगर जैकी यादव की बात सही है और इस शख्स ने, अगर टाइम्स नाउ ने इस तरह से बाबा से सवाल पूछा है गोबर को लेकर, तो इनको तो कहना चाहिए था कि बाबा आप गोबर खा के दिखाइए। बहुत सारे लोगों को इस तरह से भी मिसगाइड किया जाता है और इसीलिए किसी ने कहा है कि जो गाय दूध देती है और गोबर देती है, उसका जो बछड़ा होता है उसको भी पता है कि हमको गाय का गोबर नहीं खाना है, गाय का दूध पीना है। तो ऐसे लोग जो लगातार गुमराह कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात है ये लोग एक पॉलिटिकल एजेंडा भी चलाते हैं। राजनीति के जो कई ये तो ये लोग आरएसएस के और तमाम जो जो कर्मकांडी लोग हैं उनके ये ये पूरे फुट सोल्जर हैं। और मैं खासकर इस देश के शोषित, वंचित और गाय पालने वाले लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, हम लोग गाय पालने वाले लोग हैं, गाय का दूध निकालना जानते हैं, गाय का पीला दूध जानते हैं, हम लोगों ने बचपन से गाय पाला है, गाय की सेवा की है, गाय के लिए घास काटे हैं, गाय को नहाया है, धुलाया है, भैंस पाले हैं, बैल पाले हैं। तो हम लोग जानते हैं कि गाय कितना फ़ायदेमंद पशु है किसानों के लिए, इसलिए हम लोग उनके प्रति बहुत सम्मान से जुड़े हुए हैं, चाहे पशु हो, पशु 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 पक्षी हो। जो गौपालक होते हैं, जो किसान होते हैं, वो उनके लिए उनका जो पशु है, चाहे वो गाय हो, भैंस हो, वो सब उनको बहुत वो परिवार के तरह उनको मानते हैं, मेंबर के तरह मानते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, क्योंकि उनके दूध से ही उनका परिवार चलता है, उनके बच्चे की पढ़ाई लिखाई होती है, जीवन में आगे बढ़ते हैं। तो गाय के प्रति बहुत सम्मान ऑलरेडी है, धार्मिक वजह से भी है। लेकिन ये लोग जिस तरह से अंधविश्वास फैला रहे हैं कि गोबर खाइए, गोबर का लेप लगाइए, कैंसर ठीक हो जाएगा, त्वचा की बीमारी ठीक हो जाएगी, आपके बच्चे होंगे, निसंतान है, तो इन सब चीज़ों पर भरोसा मत कीजिए। दरअसल इन लोगों का ये प्रोफेशनल काम है और आपके जो 100, 50, 210 रुपये हैं उससे ये अरबपति खरबपति हो रहे हैं और आपकी स्थिति नहीं बदलने वाली। अगर आप किसी तरह की समस्या से जूझ रहे हैं तो अपने नज़दीक के डॉक्टर से संपर्क करें जो बाकायदा M B B S M D हो।
किसी भी झोला छाप डॉक्टर से भी संपर्क ना करें। अगर आप किसी तरह की समस्या, और मैं फिर कह रहा हूँ, आपका मेहनत, बुद्ध ने इसीलिए कहा है फर्स्ट प्रायोरिटी इज हेल्थ, पहली प्राथमिकता अपने स्वास्थ्य को दीजिए, दूसरी प्राथमिकता आप अपने समाज को दीजिए, आप जिस मान, हम लोग सब मानव मानव एक समान हैं। और तीसरी प्राथमिकता जो है वो आपकी जो जो धन संपत्ति है उसको भी दीजिए। और मैं इसलिए कह रहा हूँ, हम लोग किसी बदले की भावना से ये बोल नहीं रहे हैं, हम लोग बदलाव की भावना से बोल रहे हैं। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।